नमस्कार, स्वागत है आप सभी का History 360 चैनल में। मैं रवि कुलरिया, हिस्ट्री लेक्चर राजस्थान से। आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि Old NCERT RS Sharma प्राचीन भारत जो आती है और एक जो ऑक्सफोर्ड की ओर से भारत का प्राचीन इतिहास रामशरण शर्मा की RS sharma की जो बुक आती है, इन दोनों में डिफरेंस क्या है, क्योंकि कई बार विद्यार्थी कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमें Old NCERT पढ़ने के लिए बोला जाता है तो ये जो ऑक्सफोर्ड की RS sharma की बुक आती है ये अलग है या सेम ही है या क्या इसमें अंतर है। तो मैं बहुत ही जल्दी दो चार मिनट के अंदर वो अंतर आपको बता दूंगा कि आपको कौन सी पढ़नी चाहिए, इनमें डिफरेंस है या नहीं है। तो सबसे पहले Old NCERT की बात करें तो जब ये शुरुआत में बुक छपी थी उससे लेकर बाद तक इसमें कुछ विशेष बदलाव नहीं हुए और इसी बुक का आप थोड़ा सा संशोधित संस्करण कह सकते हैं कि ऑक्सफोर्ड वाली बुक है। और ऑक्सफोर्ड में भी जैसे मेरे पास 2018-19 का एडिशन है, इसमें भी आप 2020-21 का एडिशन लेंगे तो उसमें कवर चेंज है, उसके अलावा कुछ विशेष चेंज उसमें नहीं है। 99% मैटर वही आपको मिलेगा। Old NCERT में और इस ऑक्सफोर्ड पब्लिकेशन वाली RS sharma में डिफरेंस क्या है? एक तो पेपर क्वालिटी का डिफरेंस है। ये जो ऑक्सफोर्ड वाली बुक है इसकी पेपर क्वालिटी बढ़िया है, जबकि Old NCERT आपको अब बढ़िया क्वालिटी में नहीं मिलेंगे। दूसरी बात, दोनों के अंदर Old NCERT में आपको चित्र ज़्यादा मिलेंगे और जबकि ये जो ऑक्सफोर्ड वाली बुक है इसके अंदर आपको बहुत कम चित्र मिलेंगे। यहाँ है लेकिन शुरुआती बहुत सारे चैप्टर्स में इसके अंदर कोई भी चित्र नहीं है। ये देखिए आपको यहाँ मिलेंगे ही नहीं, जबकि इन चैप्टर्स में Old NCERT में दिए गए हैं। तो चित्र इसमें आपको मिलेंगे, हालांकि ज़्यादा अच्छे नहीं है लेकिन Old NCERT में आपको चित्र मिलेंगे। मैप वगैरह दोनों में ही है, लेकिन ऑक्सफोर्ड वाले ज़्यादा क्लियर है और ज़्यादा अच्छे तरीके से हैं, क्योंकि इसकी प्रिंटिंग देखिए बहुत ही बहुत ही शानदार प्रिंटिंग है। लेकिन प्राइसिंग का डिफरेंस है, जहां ये प्राचीन भारत आपको 100 से 150 रुपये में मिलती है, वहीं ये जो ऑक्सफोर्ड RS sharma वाली है ये लगभग 225 से 250 रुपये के आसपास ये बुक आपको मिलती है। अब ये देखते हैं कि इसके अंदर का कंटेंट कैसा है। जैसे चित्रों के बारे में मैंने बता दिया कि चित्र थोड़े से ज़्यादा है Old NCERT में। अब इसकी मैं आपको ये जो अनुक्रमणिका या इंडेक्स है, विषय सूची है, ये दिखाऊं आपको तो क्या अंतर है इसमें। देखिए, पहले सिर्फ टॉपिक्स के कुछ एक थोड़े से नाम चेंज है, उसमें आपको कोई अंतर महसूस नहीं होगा। जैसे प्राचीन भारतीय इतिहास का महत्व, ये मैं आपको दिखाऊं, ऐसे कर लेता हूं मैं, कैसे करूं समझ नहीं आ रहा, अच्छा ऐसे बताता हूं। ये प्राचीन भारतीय इतिहास का महत्व, आधुनिक लेखक, स्रोतों के प्रकार और इतिहास का निर्माण। इसमें देखिए आप, प्राचीन भारत के इतिहास का महत्व, आधुनिक इतिहास का इतिहास का निर्माण और उसके स्रोत, मतलब शब्द थोड़े बहुत उधर उधर है, बाकी सेम ही है लगभग। फिर भौगोलिक स्थिति है, इसमें नाम दिया गया है भौगोलिक ढांचा, बाकी इसके अंदर का मटेरियल लगभग वही है। फिर इसके अंदर पांचवा टॉपिक है प्रस्तर युग, तो इसमें पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नव पाषाण काल सब एक साथ दिया गया है। इसमें दो अलग अलग टॉपिक बनाए गए हैं, पूरा पाषाण युग का अलग है सातवां चैप्टर और नव पाषाण युग का एक अलग चैप्टर दिया गया है। लेकिन इसके बीच में दो और टॉपिक हैं, जैसे पारिस्थितिकी और पर्यावरण, ये जो आपको दिखाई दे रहा होगा पांचवा, और भाषाई पृष्ठभूमि। ये दो टॉपिक आपको Old NCERT में नहीं मिलेंगे, जबकि ये ऑक्सफोर्ड वाली बुक में मिल जाते हैं। इसके बाद में मैं आपको दिखाऊं जो सारे टॉपिक हैं वो सेम हैं, कुछ बदलाव है वो मैं आपको बता देता हूं क्या दिया गया है। जैसे इसके अंदर टॉपिक है आर्यों का आगमन और ऋग्वैदिक युग, और दूसरा है उत्तर वैदिक व्यवस्था। ये दो टॉपिक इसके अंदर Old NCERT में आर्य सभ्यता के दिए गए हैं, जबकि इसके अंदर एक टॉपिक मिलेगा आपको आर्य संस्कृति की पहचान, उसके बाद में ऋग्वैदिक काल और इसके बाद में उत्तर वैदिक काल। तो ये आर्य संस्कृति की जो पहचान है ये थोड़ा सा अलग टॉपिक है। हालांकि इसके बहुत सारे पॉइंट्स आपको Old NCERT में मिल जाएंगे, लेकिन फिर भी बहुत सारी बातें इसमें जो आर्य संस्कृति वाला है इस टॉपिक में अलग से ऐड की गई है। इसके अलावा उत्तर वैदिक काल, जैन धर्म, बौद्ध धर्म, ईरानी और मकदूनिया आक्रमण, ये वो ये आगे के सारे टॉपिक सेम हैं। हालांकि कुछ टॉपिक्स के अंदर थोड़ा थोड़ा आपको इसमें ऐड मिलेगा, कोई दो परसेंट पाँच परसेंट आप मान सकते हैं किसमें, ऑक्सफोर्ड के अंदर। तो मेरी राय तो ये रहेगी कि हालांकि प्राइसिंग का सौ रुपये का डिफरेंस जरूर है, लेकिन आपको Old NCERT के बजाय Oxford publication RS Sharma खरीदनी चाहिए। जो लेटेस्ट एडिशन है वो आपको लेने चाहिए। सिर्फ आपको एक कमी इससे ये लगेगी कि इसके अंदर चित्र कम है। हालांकि ये सभी नहीं है कि चित्र है ही नहीं, लेकिन कम है। जैसे पूरा पाषाण काल के औजारों से संबंधित हो, चाहे या हड़प्पा सभ्यता की मूर्तियां वगैरह, वो चित्र ये जो ऑक्सफोर्ड वाली है इसमें नहीं मिलते, जबकि हमें जो Old NCERT इसके अंदर मिल जाते हैं। तो ये इसके अंदर डिफरेंस है। बाकी नाइन्टी परसेंट इनका मैटर सेम है। दो तीन टॉपिक्स इसके अंदर जो मैंने आपको दिखाए ऑक्सफोर्ड वाली में वो अलग से ऐड किए गए हैं। इसकी पेपर क्वालिटी अच्छी है, इसकी प्रिंटिंग अच्छी है, और इसमें जो अन्य टॉपिक्स हैं उसमें भी कुछ टॉपिक्स में कुछ बातें अलग से ऐड की गई हैं। तो आप सौ रुपये की तरफ मत जाइए, आप इतने बड़े बड़े एग्जाम्स की तैयारी करते हैं तो आप ऑक्सफोर्ड वाली खरीदिए। इसका जो लेटेस्ट एडिशन है उसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में डाल दूंगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम के लिए, तो आप वो खरीदिए। और आप UPSC के लिए विद्यार्थी हैं या स्टेट सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं तो आप प्रीलिम्स वगैरह के लिए या जीएस के पेपर में कहीं किसी स्टेट में आता हो Ancient history, जैसे कई जगह Ancient history नहीं आता, सिर्फ मॉडर्न आता है, तो उसके लिए आप इसको पढ़ सकते हैं। तो सिर्फ UPSC के विद्यार्थियों के लिए या स्टेट सिविल सर्विसेज के विद्यार्थियों के लिए ही ये इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा तो बहुत सारी अच्छी अच्छी बुक्स आती हैं, PGT, TGT, NET JRF, assistant professor, इन जैसे एग्जाम के लिए आपको न तो Old NCERT पढ़ने की आवश्यकता है, न ऑक्सफोर्ड पब्लिकेशन पढ़ने की आवश्यकता है। इसके लिए बहुत सारी बुक्स आती हैं, सौ से अधिक बुक का मैं रिव्यू कर चुका हूं, तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उनको चेक कर सकते हैं और अपने हिसाब से बुक को चूज कर सकते हैं, या आप कमेंट में पूछ भी सकते हैं। आप लाइक जरूर कीजिए, कमेंट जरूर कीजिए, और आपका कोई सुझाव हो तो वो जरूर दीजिए, आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप पूछ सकते हैं। धन्यवाद।